Welcome again. और ज़ैनब आ गई है मेरी गोद में, लेकिन हम लोग ऑफ कोर्स एक ज़बरदस्त डिश बना रहे थे और शेफ़ राहिला हमारे साथ थी। डिश हो गई है ready and thank you so much Rahila, आपने बहुत ज़बरदस्त डिश बनाई है। एंड then आप देख सकते हैं नाज़रीन, डिश इज़ अ रेडी और बहुत खूबसूरत उसकी प्रेजेंटेशन डिस्प्ले हो रही है। Thank you so much. And नाज़रीन ये है ज़बरदस्त जो है चिकन कढ़ाई। बताएं बताएं। हाँ, चिकन कीमा कढ़ाई। ओके, चिकन कीमा कढ़ाई रेडी।
अच्छा सभी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना।
<laughs> अच्छा लग रहा है ना?
<laughs> तो
देखिए ये ख़वातीन हमारी, ये जो मेरा प्लेटफॉर्म है ना Good Morning With Sabi, ये तमाम ऐसी ऐसे लोगों का है जो टैलेंटेड एंड डिजर्विंग है और जो हमें मोटिवेशनल मैसेज और वेव्स दे रहे हैं। जस्ट लाइक you, आप एक ऐसा मैसेज दे रही हैं उन ख़वातीन को जो बच्चों को सिर्फ ये कॉन्सेप्ट लेके ट्रेन कर रही हैं, बेटा सुबह उठना है, स्कूल जाना है और डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, बस इसके अलावा then उनका कोई भी फोकस नहीं है। एक अच्छा इंसान, एक इंसानियत को उजागर करने वाली माएँ कहाँ चली गई हैं? बाखुदा मैं ब्रेक में भी कह रही थी आपको एक बार भी फील नहीं हुआ। इनके वालिद साहब भी यहाँ पर बैक एंड मौजूद हैं, तो कहते हैं कि अगर नहीं होता, एक जहन में आता है ना, तो पहला कदम तो किसी ने उठाना चाहिए। इनको वो करबला का मकाम याद आ गया कि जब यजीद तकलीफ़ें दे रहा था और कुछ लोग आंखें फटी से देख रहे थे, तो वो वक्त वो दोहराना नहीं चाहते थे। और जब भी करबला का मकाम की बात आती है आंखें नम होती। क्या बात, ऐसा तो कुछ था ना। Let's see, मैं फ़ायज़ा की तरफ, फ़ायज़ा क्या बात थी वो जो आपने आखिर का एक जुमला कहा कि जब कूफा वाले से, तो कुछ वो मुझे ज़रा बताएं, आपके वीडियो में मौजूद।
आ, मैं, मैंने ये कहा था कि मुझे आज पाकिस्तान के हालात देख के करबला याद आ गई, जब इब्ने ज़ियाद जुल्म कर रहा था और कूफा वाले खामोश बैठे थे।
हाय
असल में करबला से पहले एक सीन हुआ था कूफा पर, इब्ने ज़ियाद ने हुक्मरानी के साथ ना जबराना जबर मतलब किया था अवाम के साथ कि ना उन्हें डरा के धमका के हलाकू बनकर के बाहर नहीं निकलना, जो धमकाया था।
हाँ हाँ,
अच्छा कूफा वाले खामोश बैठे हुए थे, सबको अपने बच्चों की फ़िक्र थी, सब अपने बच्चों को और ख़वातीन को सेव कर रहे थे, अगर हम बाहर निकले तो इब्ने ज़ियाद ने हमारी गर्दन उड़ा देनी है।
हाय हाय, डर डर खौफ।
हाँ, तो वो हज़रत इमाम हुसैन की मदद नहीं कर रहे थे।
हम्म
जब मुस्लिम बिन अकील गए थे ना कूफा पर, तो उनका किसी ने साथ नहीं दिया था, डर गए थे।
हम्म सही।
अब मैंने, मुझे वही सब कुछ याद आ गया कि आज भी मतलब उस दिन जो कुछ हुआ था वो भी यही था, हमारे हुक्मरान हमें डरा रहे और हम हक के लिए निकल नहीं रहे, मज़लूम की आवाज़ को नहीं उठा रहे, जुल्म देख रहे अपनी आंखों से, एक्सेप्ट नहीं कर रहे,
नहीं करे, सही कहा।
डरे में ना हमारे बच्चों को कुछ हो जाएगा।
आए हाय, और ये नहीं पता हमारे बच्चों को वाकई में कुछ हो जाएगा फ्यूचर में।
अच्छा, अपने अपने बच्चों को सेव कर लिया, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन के अली अली असगर के बारे में नहीं सोचा, कर लिया उन्होंने अपने बच्चों को सेव, और फिर सौ सदी तक जो है वो रोते रहे,
आए सही, आए
पछताते रहे हैं कि जब वो वक्त हम निकले नहीं।
नहीं, नहीं। और देखिए आज उनके नाम लेवा वाले कितने, तो जब आप कुछ ऐसा इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपके नाम लेवा वाले हर दौर में आपको याद करेंगे।
और अगर अभी भी पाकिस्तान की अवाम ने यही किरदार अदा किया ना जैसे कूफा वालों ने किया था, खामोश रहे थे, जुल्म के लिए नहीं निकले थे, देख रहे थे कि हमारे ऊपर जो है वो किस तरह से ज़ालिम हुक्मरान जो है वो वर्किंग कर रहे हैं और हम लोग खामोश बैठे हुए, तो इसी तरह से पाकिस्तान भी अपने डायमंड्स खो देगा, अपने नगीने खो देगा।
बिल्कुल ठीक है।
जैसे islam से हम, islam में हमने इमाम हुसैन को खोया, उन बहत्तर को खोया, तो पाकिस्तान से भी सारे नगीने एक एक करके हम खो देंगे।
हम्म,
और फिर ये जंग ख़त्म नहीं होगी, फिर हमारे घरों तक भी पहुँचेगी, फिर हमारे बच्चों पर भी आएगी।
बिल्कुल ठीक। ये आ गए, ये आ गए जो लपेटे में सब आएंगे,
हाँ, सेव हम भी नहीं रहेंगे, बस क्या है वक्ती तौर पे हम सेव हो जाएंगे और उसके बाद सारी उम्र हम पे करेंगे।
सारी उम्र पे करेंगे। देख लें कि क्या सोच है एक मदर की। और ये कोई आ, मैं किसी, कुछ लोग कहते हैं ना यार छोड़ो, या तो जवानी का जोश है, कंवारी है, जब आगे जाएगी तो खुद पता चल जाएगा। Then be practical, she have two baby, यूं कि एक बेटा एक बेटी भी है, हस्बैंड भी है, ससुराल भी है। और इन्हीं में से जैसे आप लोगों के, आपने हिस्ट्री हिस्ट्री पढ़ी होगी, फातिमा जिन्ना, ठीक है, बेगम राना लियाकत अली खान, बेनज़ीर भुट्टो, बहुत सारे ऐसे शोहदा, ऐसे जान निसार लोग थे जिन्होंने अपने मुल्क के बारे में सोचा।
जी बिल्कुल। अच्छा, islam में जहाँ जहाँ भी इनकलाब आया है ख़वातीन का बड़ा मेन रोल रहा है।
बिल्कुल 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 रहा है।
जो ख़वातीन ने काम किया है, जो माओ ने काम किया है, अब आप यकीन करें फ़ातिमा जिन्ना ने भी तो अपने हस्बैंड और बच्चों को छोड़ा है ना, ठीक है।
आए
बेनज़ीर भी तो अपने बच्चों को छोड़ के ही निकलती थी सियासत के लिए।
आए यार किसको लविश जिंदगी नहीं अच्छी लगती, अब ये देखे ना।
हाँ, और इसी तरह से अगर हम islam की बात करते हैं, हज़रत ज़ैनब भी तो अपने बच्चों, उनके भी बच्चे थे, हज़रत फ़ातिमा के भी बच्चे थे।
वो बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आए आए आए
जब हम लोगों ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत की है, ठीक है, उसके बाद जो हज़रत जो मदीना के अंदर रहते हुए जब islam लाया, उसमें जो जदोजहद हज़रत फ़ातिमा की थी छोटे छोटे बच्चों के साथ, तो वो भी जैसे हज़रत हसन भी हैं, हज़रत हुसैन भी हैं, उनकी बेटी ज़ैनब भी हैं, लेकिन फिर भी क्या है मदीना की ख़वातीन को जो है वो मोबिलाइज़ कर रही हैं, उनको तालीम दे रही हैं।
हम्म सही। आए आए
इसी तरह से जैसे मर्दों में किरदार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो ख़वातीन के जो मालिक हैं, जो जो सरदार हैं, जो उनकी जो हुक्मरान हैं, वो जो जन्नत की जो हैं वो ख़वातीन की सरदार हैं, वो हज़रत फ़ातिमा इसलिए हैं।
सुभान अल्लाह।
उनकी पूरी ज़िंदगी की एक मेहनत है, एक स्ट्रगल है।
यार फ़ाइज़ा, मैं एक बात कहना चाहती हूँ सिर्फ वो कि आपकी सोच अच्छी होनी चाहिए और आप ये ना सोचें कि यार मैं ऐसा, जब आपकी सोच पॉजिटिव है ना तो ये ना कहें कि दुनिया वाले क्या कहेंगे और क्या होगा।
हम्म।
आप जब ईमान वाले हैं ना तो आपने सोच अच्छी रखी और इंसानियत के बारे में सोचा है, तो यकीन करें, मैं गारंटी से बात करती हूँ कि आप कभी भी लेट डाउन नहीं होंगे। आप वो अलम लेके चले हैं जो आपकी सोच भी नहीं है, वो पॉजिटिविटी होनी चाहिए, आपकी नीयत बहुत अच्छी होनी चाहिए।
बिल्कुल आपने आपने बिल्कुल
और अपने बारे में तो इंसान हर कोई सोचता है मेरे बच्चे, मेरा घर, लेकिन जब आप दूसरों के बारे में सोच के कदम उठाते हैं ना तो फिर यकीन करें कारवां आपके साथ होता है। और आप सोच अपनी आने वाली नस्लों को महफूज करने के लिए सोच रहे हैं, तो मैं कहती हूँ कि आपने वो काम किया इंसानियत का जो रहती दुनिया तक, नस्लों तक याद रखा जाएगा। जी फ़ाइज़, आप कुछ कह रही थी?
इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी, जहाँ ईमान होता है वहाँ डर नहीं होता।
जी जी बिल्कुल करें, बिल्कुल।
बस आपने बाकी सारी बात सही की, बस डरना नहीं है, ठीक है।
आए सुस डरना।
और माँ तो डरती नहीं है, माँ को पता है मैं तो बच्चों के लिए निकली हूँ, मेरे साथ तो खुदा खड़ा है, जो सत्तर माँ से ज़्यादा मोहब्बत करता है।
लेकिन मैंने देखा है हर दौर में यजीद है यार, हर दौर में यजीद है, शक्ल डिफरेंट है, हर दौर में यजीद मैंने देखा।
हर दौर का यजीद है। और और सोशल मीडिया पे एक बड़ी पोस्टिंग चल रही है, आज के दौर में सारे यजीद एक साथ हैं, आपको फ़िरौन भी नज़र आएगा, नमरूद भी नज़र आएगा, यजीद भी नज़र आएगा।
अल्लाह, सही कहा, बिल्कुल सही। हमें हम हैरान हैं कि अपनों के ऊपर ही हम इतना जुल्म करें। कौन है ये सब? ये मासूम बच्चे, ये माएँ बहनें, हर कम बातों से भी आ, मसलों को हल करके भी हो सकता है। मैंने देखा पिछले दिनों एक शारे फैसल से रैली जो है वो निकल रही थी शायद सिंध सेक्रेटरीट की तरफ, तो उन पर बाकायदा शेलिंग की, उनको मारा गया। वो कौन है? वो अपने हैं, अब ना उन्हें हत्ते हैं ना उनके पास कोई असला है। बाद में वो सॉल्व हो गए, लेकिन कितने लोगों को अस्थमा, कुछ लोगों को जल गए, कुछ ऐसा नुकसान हो।
एहतजाज का राइट तो हर इंसान को होना चाहिए। जब आप लोग हमसे वोट लेते हैं तो हमें एहतजाज भी करने दें हमारे राइट के ऊपर।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
हमारे पे इस तरह से मुसल्लत नहीं हो आप, जिस तरह से आप लोग हो रहे हैं, शेलिंग करके हो रहे हैं।
बिल्कुल ठीक।
उनको भी पता था हमारे पास कोई असला नहीं है, हम आम अवाम हैं, फिर भी हमें ऐसे पकड़ा जा रहा है जैसे हम कोई दहशतगर्द होते हैं।
हम्म बिल्कुल ठीक। तो डर होता है ना सामने वालों को कि
डर सच ना बता दें, हकीकत नज़र ना आ जाए लोगों को, इस चीज़ का डर है।
हाँ
हकीकत लोगों को पता ना चल जाए। अच्छा इन्होंने जितना दबाया है ना उतना एक्सपोज हुई है हकीकत।
बहुत ज़्यादा। अच्छा ये ये सोच होती है ना इंसान की कि मैं ऐसा करूँगा तो ये ये जो कोई डर जाए, अरे डर जिसके दिल में ईमान जैसे आपने कहा हो, उसको किस चीज़ का डर है?
हम्म।
और वो तो गोली खाते हुए जान देते हुए और ये मासूम बच्चों को आ, मैं कहती हूँ अभी इन्होंने यही नहीं सोचा कि इसको कुछ हो जाएगा, एक बार भी नहीं सोचा। लेकिन ऐसे ही माओ को सलाम पेश करती हूँ। जाते जाते मेरी प्यारी बहन मैसेज दे दो कुछ खूबसूरत सा जिससे ख़वातीन और माओ का ईमान ताज़ा हो जाए। <laughs>
देखें अगर इस पाकिस्तान में कोई तब्दीली ला सकता है तो वो हमारी मदर्स हैं। सबसे मेन किरदार मदर्स का होता है। ऐसे ही अल्लाह अल्लाह ताला ने ये बात नहीं बोली कि एक जो औरत है वो छः नस्लें बनाती है, ठीक है। और हमारी तालीम में, हमारी इस्लामी तालीम में भी सबसे मेन किरदार अल्लाह ताला ने माँओं को दिया और अल्लाह ताला ने औलाद को भी बोला है कि पहले तीन बार माँ का हक है, चौथी बार आपका बाप है। तो माँ को जितना क्रेडिट मिला, फिर अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत को माँ की मोहब्बत से जोड़ा है। किसी मकसद, कोई मकसद था ना माँ का, तो आपको अपने आप को पहले पहचानना है, उस शऊर को अपने अंदर पैदा करना है, ताकि आपकी जो, अगर आपने ये शऊर आपके अंदर आ गया ना तो आपकी जो नस्ल है उसके अंदर ऑटोमेटिकली आएगा और फिर आपकी जो कौम है वो एक कौम खुद ब खुद बनेगी। अगर हम एक हो गए ना, मदर्स एक हो गई, तो जो नेशन है वो वो भी मदर, मतलब वो जो नेशन है वो भी वन हो जाएगी। और जो वन मदर है वो मेरे लिए कंट्री है, वो मैं मैं वन मदर कंट्री को बोलती हूँ, जो हमारी माँ है, हमें उसी उससे उसी तरह मोहब्बत करनी चाहिए जैसे हम अपनी सखी माँ से करते हैं। हमारी जो कंट्री है उसका मेन मकसद ये नहीं सिर्फ हम उन्हें झंडे लहराएं। तो यही कहूँगी कि आप लोग अपने मकसद को पहचानें, शऊर पकड़ें, ठीक है, तभी वन नेशन बनेगी।
क्या बात है वन नेशन। और ये सोच सिर्फ इस बच्चे की फ्यूचर की नहीं, ऐसे बहुत सारे बच्चों की फ्यूचर को सेव करना है, इनके चेहरों पे मुस्कुराहटें बिखेरनी है। शहज़ादी प्यारा बच्चा, और मैं चाहती हूँ ये हमेशा मुस्कुराते रहे, खुश रहे, आबाद रहे। अच्छा है ना? अच्छा मुस्कुराना है, क्या करना है?
अच्छा सेबी, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, आपने हम जैसे गरीब लोगों को जो है अहमियत दी।
नहीं कोई बात, अरे ये ये नहीं, ऐसा नहीं कहना ना।
बिल्कुल, क्योंकि मैंने ज़्यादातर मीडियाज़ को ये देखा है कि वो जितने भी मीडिया है ना, वो पहले बैकग्राउंड देखते हैं।
हम्म, नहीं नहीं ऐसा कुछ, आप हमारे में से हैं, आप आम अवाम हैं। और मेरी प्यारी बहन बहुत शुक्रिया। And Zainab thank you so much, मुझे इतना खूबसूरत मौका मिला मेरे प्यारे बच्चों के बारे में गुफ्तगू करने का। Let's see हम लोग यहाँ पर ब्रेक करेंगे, लेकिन जाते हैं इससे पहले मैं एक बात कहूँगी कि Health प्रोग्राम में एवरी फ्राइडे हमारे साथ होते हैं हकीम अस्करी साहब, तो हम यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद Good Morning With Sabi के साथ।
क्या हंसी है समा देखती।